सब्सक्राइब कीजिए learn EEE channel को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकॉन को ताकि आप देख सकें लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले। हेलो दोस्तों, learn EEE channel पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त जगदीश जोशी। दोस्तों, इस वीडियो में हम discuss karne wale hain conservator tank के बारे में। मैंने अपनी पिछली दो वीडियो में आपको transformer के वर्किंग प्रिंसिपल और उसके पार्ट्स के बारे में बताया था और एक वीडियो में मैंने आपको बताया था कि transformer डीसी में वर्क क्यों नहीं करता। अगर आपने वो दोनों वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप उन वीडियोस को भी देख लीजिए एक बार, ताकि आपको ये टॉपिक और अच्छे से समझ में आ सके। देखिए, जिन ट्रांसफार्मरों में हम ऑयल की कूलिंग करते हैं, यानी कि जो ट्रांसफार्मर होते हैं हमारे, इन ट्रांसफार्मर को हमें कूलिंग की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। यानी कि हर ट्रांसफार्मर को हमें कूलिंग की ज़रूरत पड़ती है। जो हमारे ऑयल कूलिंग ट्रांसफार्मर होते हैं उनके ऊपर एक टैंक लगा होता है। एक तो मेन टैंक होता है जिसमें कि ऑयल भरा हुआ रहता है। सेम एक छोटा सा टैंक हमारा एक और होता है ऊपर, जिसको कि हम Conservator tank बोलते हैं, ठीक है। तो ये टैंक क्या होता है और इसके बारे में हम पूरा डिटेल में discuss karne wale hain, तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है ट्रांसफार्मर का। जिस ट्रांसफार्मर में हम ऑयल की कूलिंग करेंगे उसका अगर Conservator tank अगर प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा है या फिर इसके जो आउटलेट का जो वाल है वो प्रॉपर ये वर्क नहीं कर रहा है या फिर अगर चौक हो गया है तो हमारे ट्रांसफार्मर में काफ़ी दिक्कत आ सकती है। हो सकता है हमारे ट्रांसफार्मर की जो इंटरनल वाइंडिंग है वो जल जाए, ठीक है। तो देखिए, यहाँ पे मैंने आपको ये ट्रांसफो ये Conservator tank दिखा रखा है। इसके दो आउटलेट है। देखिए यहाँ पे ये इनलेट है इसका और ये आउटलेट है। तो हम इसके बारे में पूरा discuss karne wale hain, तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए, ओके। तो देखिए, ट्रांसफार्मर का जो Conservator tank होता है, उससे पहले मैं आपको ट्रांसफार्मर के जो यहाँ पे मैंने दिखा रखा है इसके पार्ट्स, ये मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, जो हमारा ट्रांसफार्मर होता है इसके अंदर हमारी तीन कॉइल होती हैं, जो कि अगर हमारा ट्रांसफार्मर थ्री फेज की वाइंडिंग है इसमें, तो इसमें तीन कॉइल होंगी हमारी, ठीक है, आर वाई बी की। सेम इसके ऊपर, यानी कि एक टैंक ये हो गया हमारा मेन टैंक और सेम एक टैंक ये है जो कि हमारा Conservator tank है। इसके बारे में हम यहाँ पे discuss karne wale hain. और एक मेन टैंक, यानी कि जो मेन टैंक और Conservator tank, इन दोनों टैंक के बीच में एक और छोटा सा हमारा डिब्बा टाइप का होता है जिसे हम Buchholz Relay बोलते हैं। इसके बारे में भी हम discuss करेंगे आगे, हम इसके बारे में भी एक वीडियो बनाएंगे और इसके बारे में भी पूरी डिटेल में मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो होता क्या है कि जो हमारी इंटरनल वाइंडिंग होती है इसमें अगर जब हमारे लोड पड़ता है हमारे ट्रांसफार्मर पे, तो इसमें कुछ लॉसेस होते हैं, है ना, जो कि आयरन लॉसेस और दो लॉसेस होते हैं हमारे ट्रांसफार्मर में, एक होता है आयरन लॉसेस, दूसरे होते हैं हमारे कॉपर लॉसेस। ओके, तो इन दोनों लॉसेस की वजह से हमारा जो ट्रांसफार्मर की जो कॉइल है और जो कोर है दोनों हीट होने लग जाती हैं, और हीट होती है तो इस हीट से जो मतलब कि इस हीट से इन हीट को कूलिंग प्रोवाइड करवाने के लिए हम यहाँ पे ट्रांसफार्मर ऑयल यूज़ करते हैं। ट्रांसफार्मर ऑयल को हम मिनरल ऑयल भी बोलते हैं। तो जो इसकी जो वाइंडिंग होती है इसको कूलिंग प्रोवाइड करवाने के लिए हम यहाँ पे ऑयल यूज़ किया हमने। और सेम ये जो मेन टैंक होता है हमारा, ये ऑयल से पूरा भरा हुआ रहता है, और ये वाला टैंक जो होता है हमारा Conservator tank, ये हमारा आधा भरा हुआ रहता है। अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देने वाली है कि हम जो ऑयल भरते हैं ट्रांसफार्मर में वो Conservator tank से भी भर सकते हैं और मेन टैंक से भी भर सकते हैं। वैसे हम नॉर्मली जो क्या काम करते हैं, हम Conservator tank से ऑयल भरते हैं इसमें, और हम ऑयल इतना भरते हैं कि हमारा ऑयल मेन टैंक से, मेन टैंक तो हमारा फुल रहे और होने तक हमारा जो Conservator tank है वो आधा हो जाए, ठीक है। इतना हम इसमें ऑयल हमेशा ऑयल का लेवल हम भर के रखते हैं। अब देखिए जो ट्रांसफार्मर का जो आउटलेट है, ठीक है, यहाँ पे ये वाला, ये आउटलेट हमारा ट्रांसफार्मर के इन मतलब कि ट्रांसफार्मर में कनेक्ट होता है, और जो ऊपर का जो आउटलेट है हमारा, ये हमारा ब्रीदर से कनेक्ट होता है। देखिए यहाँ पे मैंने दिखा रखा है आपको, ब्रीदर से कनेक्ट होता है। अब होता क्या है कि जब भी ट्रांसफार्मर में कोई आ, इसके इंटरनल वाइंडिंग में कोई फॉल्ट आ जाता है या फिर हमारा लोड एकदम से ज़्यादा बढ़ जाता है जिसकी वजह से हमारी कॉइल हीट हो जाती है, या फिर अदर कोई रीज़न होता है कि हमारा आ, जो ऑयल है वो हीट हो रहा है, या फिर हमारे जो ब्रीदर है, ब्रीदर के रास्ते हमारा अगर मान लीजिए Conservator tank में डस्ट वगैरह आ गया या फिर मॉइस्चर आ गया, तो ऑयल मान लीजिए हमारा प्रॉपर काम नहीं कर रहा है, प्रॉपर कूलिंग प्रोवाइड नहीं करवा रहा है इन कॉयल को, तो भी हमारे क्या होगा कि जो कॉयल है ज़्यादा हीटअप हो जाएंगी, जिसकी वजह से क्या होगा यहाँ पे ऑयल जो है वो गर्म होने लगेगा। तो होने के बाद क्या होगा, ये ऑयल अपना लेवल बढ़ाने लगेगा, यानी कि और जब से कि हम गर्म पानी को उबालते हैं, सेम इसी तरीके से ये ऑयल भी उबलेगा, बॉयल होगा और ये अपना लेवल बढ़ाने लग जाएगा। तो जैसे ही इसका लेवल बढ़ेगा तो ये ब्रीदर के रास्ते अगर ज़्यादा, अगर मान लीजिए यहाँ पे इसकी इंटरनल वाइंडिंग ज़्यादा हीटअप हो जाती है तो ये ऑयल का लेवल बढ़ेगा, तो ये ऑयल का लेवल ब्रीदर के रास्ते ऑयल नीचे आ जाएगा और ये आ, निकल जाएगा ऑयल बाहर। और जैसे ही हमारी जो कॉयल है वो ठंडी होंगी तो ब्रीदर यहाँ से एयर लेगा और ये जो है इसका जो ऑयल है वो अपने लेवल पे नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने देखिए आपको दिखा रखा है Transformer tank, ये जो हमारी वाइंडिंग है और ये हमारा ट्रांसफार्मर है। यहाँ पे भी हमारा ट्रांसफार्मर ऑयल रहता है और ये हमारा Conservator tank है।
ओके, और उसके बाद बात आती है, देखिए यहाँ पे मैंने आपको दिखा भी रखा है कि सबसे पहले तो जो हमारा Conservator tank, अगर हम मान लीजिए कोई ट्रांसफार्मर को आ, हमारा न्यू बिल्कुल ट्रांसफार्मर है, हमने उसमें वाइंडिंग करी, वाइंडिंग करने के बाद हमने अभी कूलिंग के लिए ऑयल नहीं डाला है उसमें, या फिर हम जब इसका ऑयल चेंज करते हैं तो हमारा टाइम रहता है एक पीएम का, यानी कि प्रिवेंटिव मेंटेनेंस का, कि हमें साल में एक बार इसका ऑयल चेंज करना है या फिर छः महीने में करना है। उसके लिए हम ऑयल का जो डायइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ है वो हम चेक कर लेते हैं, ठीक है। उसके बाद हम ऑयल को चेंज करते हैं। ओके, तो सेम इस तरीके का होता है हमारा, जिसमें मान लीजिए हमने वाइंडिंग डाल दी और सेम इस तरीके का रहता है। उसके बाद ऑयल डालने के बाद हम इसका लेवल यहाँ तक रखते हैं। अब बात आती है कि जैसे कि मैंने आपको बताया था Conservator tank के बारे में, उसके बाद बात आती है कि हमारा Conservator tank, देखिए मैंने आपको बताया था कि Conservator tank को हम हमेशा आधा भरा हुआ रखते हैं। मेन टैंक जो होता है हमारा, देखिए मेन टैंक जो होता है हमारा वो हमेशा मेन टैंक हमारा पूरा ऑयल से भरा हुआ रहता है और Conservator tank हमारा आधा भरा हुआ रहता है, ठीक है। तो कभी भी अगर आप मान लीजिए किसी सब स्टेशन पे काम करते हैं या फिर अगर आपसे इंटरव्यू में पूछा जाता है तो आपका आंसर ये रहेगा कि Conservator tank हमारा हमेशा आधा भरा हुआ रहता है ऑयल से और मेन टैंक जो होता है ट्रांसफार्मर का वो पूरा भरा हुआ रहता है। ओके, या फिर अगर आप किसी सब स्टेशन पे अगर आप मान लीजिए कल को आपको जॉब लगता है या फिर आप जॉब करते हैं तो आप ट्रांसफार्मर में ऑयल इतना भरिए कि Conservator tank का जो हाफ लेवल है वहाँ तक आधा Conservator tank ऑयल से भरा हुआ होना चाहिए। या फिर Conservator tank में यहाँ पे एक लेवल भी लगा होता है जहाँ पे शो होता है कि हमें कहाँ तक ऑयल इसमें भरना है। और जो ये इनलेट का जो वाल होता है हमारा, ये ब्रीदर, इसके यहाँ पे ब्रीदर रहते हैं। यहाँ पे हम एक छोटा सा डिब्बा रहता है जिसमें कि हम सिलिका जेल भर के रखते हैं, ताकि जब ये मान लीजिए ऑयल हीटअप होगा और ये अपना लेवल ऊपर बढ़ेगा इसका, तो लेवल बढ़ने के बाद वैसे काफ़ी कम चांसेस होते हैं कि ऑयल इसमें से बाहर निकले। जब इसका लेवल नीचे जाता है तो यहाँ से ये एयर लेता है, तो एयर के रास्ते कोई मॉइस्चर और डस्ट वगैरह ऑयल में मिक्स ना हो जाए, इसलिए हम यहाँ पे सिलिका जेल लगाते हैं ताकि हमारा जो डस्ट और मॉइस्चर ऑयल में मिक्स ना हो जाए। क्योंकि अगर डस्ट और ऑयल अगर इसमें मिक्स होता है तो ऑयल की डाइइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ जो है वो धीरे धीरे ख़त्म होने।
I hope दोस्तों कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और आपको पता लग गया होगा कि Conservator tank क्या होता है और ट्रांसफार्मर में Conservator tank कितना इम्पोर्टेंट होता है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने फ्रेंडों में ज़रूर शेयर करें और नीचे कमेंट करके हमें बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। और आप हमारा एंड्रॉयड एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं, ऐप का लिंक मैं आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बगल में बेल आइकॉन है उसे ऑन करना बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि अगर आप उसे ऑन नहीं करोगे तो यूट्यूब आपको हमारी किसी भी नई वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं भेजेगा। ओके, तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, जल्द मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।